झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Raghubar Das ने hemant soren पर जोरदार पलटवार किया है। Raghubar Das ने कहा कि सिर्फ hemant soren ही आदिवासी के बेटे नहीं हैं।
इस राज्य की करीब 26 फीसद आबादी आदिवासी है। Raghubar Das ने hemant soren को आदिवासी के नाम पर कलंक करार दिया। india tv संवाददाता विजय लक्ष्मी के साथ बातचीत में Raghubar Das ने कहा कि झारखंड केवल सोरेन परिवार का नहीं है।
हमारे साथ झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Raghubar Das हैं, उनसे बातचीत करेंगे। जिस तरह से सियासी घमासान झारखंड की राजनीति में मचा हुआ है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के एक मामले में इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर को रेकमेंड किया है और गवर्नर को वापस इलेक्शन कमीशन को सूचित करना है, इसी पर उनसे बातचीत करेंगे। सर, ये सियासी घटनाक्रम तो चल ही रहा है, लेकिन इसी बीच एक ट्वीट आता है hemant soren का, कह रहे हैं कि आदिवासी का बेटा हूं, किसी से डरता नहीं हूं और आदिवासी के डीएनए से डर और भय बहुत पहले निकल गया है। साफ तौर पर आप लोगों पर निशाना साध रहे हैं hemant soren।
आदिवासी का बेटा सिर्फ hemant soren जी नहीं है, यहाँ करीब 24% हमारा आदिवासी बेटा बेटी रहते हैं, भाई बहन रहते हैं। तो ये झारखंड सिर्फ सोरेन परिवार का नहीं है, झारखंड सवा तीन करोड़ जनता का परिवार। भगवान बिरसा मुंडा ने तो भ्रष्टाचार नहीं किया था, सिद्धू कान्हू ने तो भ्रष्टाचार नहीं किया था, तिलका मांझी ने तो भ्रष्टाचार नहीं किया था। तो ये आदिवासी के नाम पर कलंक है ये लोग। अबुआ राज के नाम पर, आदिवासी के नाम पर वोट लेकर जिस तरह की प्राकृतिक संसाधन, जल, जंगल, जमीन, खनिज संपदा, झारखंड का कनकन तिनका तिनका ये लोग सिंडिकेट और बिचौले के हाथ हवाले कर दिया, और जिसके कारण देख रहे हैं आज झारखंड शर्मसार है।
और विजय लक्ष्मी इस वक्त हमारे साथ सीधे जुड़ चुकी हैं। विजय लक्ष्मी, हमने आप, आपकी रिपोर्ट देखी जिसमें आप Raghubar Das से बात कर रहे हैं, लेकिन hemant soren तो ये कह रहे हैं कि शैतान जो है वो रोड़ा अटका रहे हैं उनके काम में, तो जो लोग रोड़ा अटका रहे हैं उनको मैनेज करने का या उनके लिए कोई मंत्र ढूंढा है क्या hemant soren ने?
विजय लक्ष्मी, आप तक आवाज पहुँच रही है क्या?
आ, जी, अपना सवाल दोहराएँ जरा।
विजय लक्ष्मी, मैं ये पूछ रहा हूं कि जो लोग रोड़ा अटका रहे हैं, hemant soren जिन पर आरोप लगा रहे हैं, उनके लिए किसी तरह की कोई आ, राहत वाले मंत्र की तलाश की है hemant soren ने? कोई रा, कोई राहत की खबर उनके लिए आ सकती है कहीं से?
देखिए, राहत की खबर तो हुसैन लगता नहीं है कि संभावना है राहत की, आ, क्योंकि कार्रवाई तो जरूर होगी, लेकिन कार्रवाई देखना होगा कि सिर्फ disqualification यानी निलंबन की कार्रवाई होती है। अगर निलंबन की कार्रवाई सिर्फ होती है उनके खिलाफ तो बहुत ज्यादा मुश्किलें hemant soren को नहीं होंगी, क्योंकि ऐसे में वो इस्तीफा करेंगे, देंगे अपने पद से, अपनी विधायकी से, और अगले छह महीने में एक बार फिर उनको विधायक जो है वो बनना होगा और फिर वो एक बार मुख्यमंत्री जो पद पर वो कंटिन्यू करेंगे।
लेकिन अगर चुनाव आयोग उन पर प्रतिबंध लगा देता है चुनाव लड़ने से, क्योंकि Raghubar Das से जब हमने बात की तो उन्होंने कहा कि जिन प्रावधानों
जी जी, तो उनकी मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। विजय लक्ष्मी, वक्त कम है इसलिए आपको हम शुक्रिया कर रहे हैं। आगे भी इस बड़ी खबर पर india tv की लगातार नजर बनी हुई है, आपसे पल पल की अपडेट और जानकारी हम लेते रहेंगे।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।